दोस्तों, अगर आप किसी भी शादीशुदा औरत को पटाना चाहते हो तो इस वीडियो को ध्यान से देखो, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो टिप्स दूंगा उस टिप्स से आप किसी भी शादीशुदा औरत को आसानी से पटा सकते हो, उनसे दोस्ती कर सकते हो, उन्हें अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। जो पहला टिप्स है वो है कि डरना नहीं है। दोस्तों, जब हम किसी भी औरत को या लड़की को लाइन मार रहे होते हैं तो हमें ये डर रहता है कि लड़की या औरत आप पर गुस्सा ना हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि आप जिस भी औरत को या लड़की को लाइन मार रहे होते हो उन्हें ये पता होता है कि आप उन पर लाइन मार रहे हो, इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी औरत को या लड़की को पटाने जा रहे हो तो सबसे पहले अपने अंदर के डर को निकालना है और आपको बिना डरे सब कुछ करना है। जो दूसरा पॉइंट है वो है बुरी आदतों से दूर रहना। दोस्तों, बहुत बार हम ये सोचते हैं कि किसी भी औरत को पटाना है तो उस पर अपना रौब जमाना पड़ता है, इसलिए हम महंगे महंगे कपड़े पहनते हैं, दोस्तों से गाड़ी उधार लेकर उनके सामने जाते हैं, अमीर दिखाने की कोशिश करते हैं, औरत के सामने स्मोकिंग करते हैं, दारू भी पीते हैं। तो यहाँ पे आपको ये सब नहीं करना है, इन सब बुरी आदतों से आपको बचना है, इनको छोड़ना है। जब आप किसी औरत के सामने या किसी लड़की के सामने आप इन बुरी आदतों को करते हो तो अपना इम्प्रेशन आप खुद ही ख़राब करते हो, जिस वजह से औरत आपको बुरे कैटेगरी के लड़कों में समझ लेती है। इसलिए आपको लड़की या औरत के सामने कभी भी इन बुरी आदतों को नहीं करना है। आप रियल लाइफ में जैसे हो वैसे बनकर ही लड़की को या औरत को लाइन मारना चाहिए। आप अपनी बुरी आदतों को लड़की या औरत के सामने दिखाओगे तो तुरंत रिजेक्ट कर दिए जाओगे। इसलिए आपको बुरी आदतों से बचना है और जहाँ तक हो सके इनको छोड़ देना है। जो तीसरा पॉइंट है वो है अकेले रहना या अकेले करना। मतलब आप किसी भी औरत को या लड़की को पटाने जाओ तो अकेले जाओ, किसी औरत को यानी कि किसी और को या अपने किसी दोस्त को साथ में लेकर मत जाओ, क्योंकि आप जब किसी लड़की को लाइन मारते हो वो लड़की या औरत आपको पसंद भी कर सकती है या फिर आपको रिजेक्ट भी कर सकती है।
साथ में आपकी बेइज्जती भी कर सकती है। इसलिए अगर आप अकेले जाओगे तो लड़की हाँ कर देगी तो ठीक है, नहीं तो आपके दोस्तों के सामने आपकी बेइज्जती हो जाएगी। और यहाँ पर आपकी इज्जत भी इम्पोर्टेंट है और उस औरत या लड़की की इज्जत भी इम्पोर्टेंट है, इसलिए दोनों की इज्जत को बनाए रखने के लिए आपको अकेले ही जाना चाहिए। चौथा पॉइंट है वो है किसी भी लड़की या औरत के पीछे एक महीने से ज़्यादा मत जाओ। अगर एक महीने के अंदर आपको रिस्पॉन्स मिलता है तो आपको उस चीज़ को कंटिन्यू करना है। अगर आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है तो आपको अगले दिन नहीं जाना है। कम से कम एक हफ्ते के लिए आपको बिल्कुल भी दिखना नहीं है। इससे क्या होगा, जो औरत है या लड़की है उसे आपको देखने की आदत लग चुकी होगी और जब आप हफ्ते भर के लिए नहीं जाओगे तो वो आपके बारे में सोचेगी। आप दिन रात उसके ख्यालों में छाए रहोगे। धीरे धीरे आपकी पूरी बातें, आपकी पूरी सारी हरकतें उन्हें याद आती रहेगी और जब वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचेगी तो लड़की या औरत को आपसे प्यार हो ही जाएगा।